Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज के video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने vivo y22 के फ़ोन में display fingerprint lock कैसे लगाएंगे। दोस्तों आप अपने vivo y22 के फ़ोन में display fingerprint lock लगा सकते हैं, बहुत ही आसान है दोस्तों। आपके अलावा आपके फ़ोन को कोई भी अनलॉक नहीं कर पाएगा, सिर्फ आप ही कर पाएंगे। सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी लॉक पासवर्ड पैटर्न लगा उसको हटा दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद सबसे ऊपर देख सकते हैं एक एप्लीकेशन है, इसको आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन को ध्यान से देख लीजिए, कहीं भी ये एप्लीकेशन आपको दिखाई दे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे कहीं भी दिखाई दे, इसको डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड करने से वाली video को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा vivo Y22 display fingerprint, इतना आप लोग कमेंट कर देंगे। इसके बाद इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको वॉलपेपर का ऑप्शन दिखाई देगा, जो कि यहाँ पे ऊपर की साइड आप लोग देख सकते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है। अनेबल परमिशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे परमिशन देना होगा, तो चलिए यहाँ पे परमिशन देते हैं। सभी एप्लीकेशन को ऑलरेडी परमिशन मिली हुई है। टच लॉक स्क्रीन को यहाँ पे परमिशन सिर्फ देना है। नीचे आते हैं, टच लॉक स्क्रीन को हम लोग यहाँ से ऑन कर देते हैं। बैक आ जाएंगे। इसके बाद वॉलपेपर पर क्लिक करेंगे और टच लॉक स्क्रीन को फिर से यहाँ से हम लोग ऑन कर देंगे। इसके बाद अलाउ पर क्लिक करके इसको परमिशन दे देंगे। फाइनली दोस्तों फिर इसके बाद आपको वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो सबसे ऊपर ऑप्शन है अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको परमिशन दे देना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग सारी परमिशन इसको अलाउ कर देते हैं, इसके बाद यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको इमेजेस देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों आपको टेंशन नहीं लेना, मैं आपको लाइव यानी कि इस video में अंत तक मैं आपको ये बता दूंगा display fingerprint लगाना कैसे और अनलॉक कैसे करना, सब कुछ लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने होगा, इसलिए आप लोग video के एंड तक बने रहिए। उसके लिए आपको किसी भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना, किसी भी एक फ़ोटो पर और किसी भी एक स्थान पे आपको चार बार क्लिक करना है। लेकिन ध्यान रहे एक ही स्थान पे चार बार क्लिक करना है। जैसा कि मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, चार बार एक ही स्थान पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड बनाना होगा। चार अंकों का कोई भी पासवर्ड आप लोग बना सकते हैं। तो दोबारा उसी पासवर्ड को आप लोग इंटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट your question का ऑप्शन है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद इसका आंसर आप अपने मन से यहाँ पे लिख दीजिए display fingerprint. तो हमें यहाँ ध्यान रखिएगा दोस्तों, कुछ भी आंसर कुछ भी रहे अपने मन से, लेकिन यहाँ पे display fingerprint आपको लिखना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पे लास्ट स्टेप है दोस्तों, इसके बाद आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब फाइनली आपके फ़ोन में display fingerprint lock लगाने का फीचर पूरा आ जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं किसी भी एक जो है थीम पर आप लोग क्लिक करेंगे, जो भी आपको स्टाइल अच्छी लग रही हो उस पर आप लोग क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद यस का ऑप्शन दिखाई देगा, यस के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे इस एप्लीकेशन के अंदर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है।
फाइनली ऐसा इंटरफेस दिखाई देता है। अब इस एप्लीकेशन को हम लोग कट कर देंगे। अब दोस्तों हम अपने फ़ोन को लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद हम अनलॉक करेंगे। तो यहाँ पे चलिए अनलॉक करते हैं। तो यहाँ पे display fingerprint swipe to open, आप स्वाइप ओपन करेंगे, यानी स्लाइड वाला हमने जो लॉक लगाया है, लेकिन हम जब स्लाइड करते हैं तो यहाँ पे हमारा फ़ोन अनलॉक नहीं होता, बल्कि डिस्प्ले fingerprint मांगता है। कोई भी कहीं भी कितना भी बार टच कर ले आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे आपने चार बार क्लिक किया था, लगातार दो बार वहीं पर आप लोग क्लिक करेंगे, यानी कि डबल टैप उसी स्थान पे आप लोग करेंगे, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और दोस्तों कोई भी ये नहीं जानता है कहाँ पर डबल क्लिक करने के बाद आपका फ़ोन अनलॉक होगा, इसलिए सिर्फ आप जानते हैं और आप ही अपने फ़ोन को अनलॉक कर पाएंगे।